Welcome to exam one. अभी आपको हमने कल बताया भी था, एट्थ मई को सीबीएसई ने आपको एग्ज़ामिनेशन डेट बता दिया है। एग्ज़ाम तीन अगस्त, दस अगस्त और ग्यारह अगस्त को होने वाला है, ठीक है। तो एग्ज़ाम का डेट आ चुका है और हमने प्रीवियस लेक्चर में जो आपको मैंने लेक्चर वन करवाया था प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन का, क्योंकि इससे पहले 2024 में जो एग्ज़ाम हो रहा है वो 2020 में हुआ था, तो उसका मैंने एक लेक्चर डाला था जिसमें आपको मैंने 10-12 क्वेश्चंस करवाए थे। इसमें जीएस से लेके बाकी जो सब्जेक्ट्स हैं रीजनिंग और क्वांट, इन तीन सब्जेक्ट्स को लेके मैंने 10-12 क्वेश्चन करवाए थे जिससे आपको आइडिया लग सके कि पेपर कैसा आएगा। तो वैसा ही उस सीरीज को कंटिन्यू करते हुए हमने ये दूसरा लेक्चर दूसरा लेक्चर आप आपके लिए, जहाँ पे आप प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन देखकर आइडिया लगा सको। क्योंकि देखो, मेरा मानना है ना कि जब आप किसी भी रण क्षेत्र में जाते हो ना, बैटल लड़ने के लिए जाते हो, तो आपके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है ये जानना कि आपके सामने है कौन। और जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करते हो तो आपके लिए आपके आपका दुश्मन क्या होता है, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस, ठीक है। तो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन से आप आइडिया लगा सकते हो कि इस साल कैसा क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो पहले लेक्चर में भी हम मैंने तुमको दस बारह क्वेश्चंस करवाए थे, उस क्वेश्चन से आपको आइडिया लगा होगा कि पेपर का लेवल कैसा है। वापस से आज मैं करवाऊंगा तो आपको ढंग से पता लगेगा। और आप अपने प्रिपरेशन को यदि नेक्स्ट लेवल पे ले जाना चाहते हो तो हमारा कोर्स भी है Exam One पे, आप सीबीएसई के लिए जो कोर्सेज हैं उसको इनरोल कर सकते हो, ठीक है। तो अब क्वेश्चन पे आते हैं। देखो, पहला क्वेश्चन ये है कि पूछ रहा है कि अठारह सत्तावन, एटीन फिफ्टी सेवन का जो म्यूटिनी हुआ था, ठीक है, उसके टाइम पे गवर्नर जनरल कौन था। सबको पता होगा 1857 का जो म्यूटिनी हुआ था, जिस 1857 की म्यूटिनी को इंडिया के हिस्टोरियन ने फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस बोला हुआ है, ठीक है, कि आज़ादी के लिए जो पहली लड़ाई स्टार्ट हुई थी वो कब स्टार्ट हो, कब से स्टार्ट हो गई थी, अठारह सौ सत्तावन से, ठीक है। तो अठारह सौ सत्तावन के टाइम पे क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि 1857 के टाइम पे इन चार में से गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन था। तो ऐसा क्वेश्चन क्या है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आपको पता होना चाहिए कि गवर्नर जनरल कौन थे। उस टाइम पे लॉर्ड कैनिंग थे गवर्नर जनरल। तो अब ये क्वेश्चन यदि वापस से रिपीट होता है तो आपको याद होना चाहिए कि जब आपसे पूछे कि 1857 का जो म्यूटिनी हुआ था उस टाइम गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड कैनिंग। आपने पहला लेक्चर भी किया होगा, मेरा ये तरीका ही नहीं है कि बस क्वेश्चन पढ़ो, आंसर टिक करो और आगे बढ़ो। बात यह है ना कि जब उसने यदि ये पूछा है गवर्नर जनरल ऑफ 1857 का, तो ये जो तीन ऑप्शंस हैं, तो अगली बार वो इस तीन ऑप्शंस के रिलेटेड भी क्वेश्चन फॉर्म कर सकता है। तो जैसे लॉर्ड डलहौजी के रिगार्डिंग में कोई क्वेश्चन फॉर्म किया जा सकता है, लॉर्ड कॉर्नवालिस के रिगार्डिंग कोई क्वेश्चन फॉर्म किया जा सकता है, लॉर्ड विलियम बेंटिक के फॉर्म के रिगार्डिंग में कोई क्वेश्चन फॉर्म किया जा सकता है। तो जब ऐसी बात हो तो पहले तो आप इस चीज़ को याद कर लो कि म्यूटिनी के टाइम पे लॉर्ड कैनिंग थे, और इस बाकी ये जो ये तीन हैं, इस इन तीन के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट्स आपको याद हो जाएगा या आप समझने का ट्राई करोगे तो होगा क्या, अगली बार यदि इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन आए तो आप बता सकते हो, सॉल्व कर सकते हो। जब बात लॉर्ड डलहौजी का हो तो लॉर्ड डलहौजी अठारह से 1848 से लेकर 1856 तक गवर्नर जनरल थे, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी से आपसे पूछा जा सकता है और ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स जो है वो किससे रिलेटेड है, वो रिलेटेड है लॉर्ड डलहौजी से। अब ये भी पूछ सकता है आपसे कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स होता क्या है, कि होता ये था ना कि पहले के टाइम में जो राजा थे तो होता ये था कि जैसे जो राजा हैं उनके बेटे राजा बनते थे, तो जिनका अपना पुत्र नहीं होता था, तो इन्होंने लॉर्ड डलहौजी ने दिमाग लगाया, उन्होंने ऐसा किया कि जिन राजा के अपने पुत्र नहीं हैं, यदि किसी को अडॉप्ट किया है तो वो सही उत्तराधिकारी नहीं है राजा बनने के लिए, तो वैसे जो राज्य हैं उसको ब्रिटिश इंडिया में सबज्यूम कर दिया, कर लिया जाएगा, ब्रिटिश इंडिया के अंदर ले लिया जाएगा। आपको ऐसा ही झांसी की रानी वाली स्टोरी पता होगा कि रानी झा झांसी की जो रानी थी उनके साथ भी लॉर्ड डलहौजी के द्वारा डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स का यूज़ करके उनके राज को ब्रिटिश इंडिया के अंदर ले लिया गया था, जिसके कारण उन्होंने रिवोल्ट किया था। तो जब आपको क्वेश्चन आए कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स किससे रिलेटेड है, तो लॉर्ड डलहौजी से रिलेटेड है, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी से रिलेटेड एक और चीज़ है जिसको बोलते हैं, जैसे इंडिया में फर्स्ट इंडियन रेलवे जब स्टार्ट हुआ था वो हुआ था 1853 में। वो किसके टाइम पे स्टार्ट हुआ था? लॉर्ड डलहौजी के टाइम पे। आपसे अगला क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि अठारह सौ तिरपन में जब पहला रेलवे चला था वो कहाँ से कहाँ तक चला था? तो मुंबई से थाने तक चला था, ठीक है। तो बात यह है ना कि आप एक ही क्वेश्चन के साथ आप ये सब चीज़ें भी पढ़ के इन सब चीज़ों को जो इम्पोर्टेंट चीज़ों हैं, चीज़ हैं, इन सबको आप याद कर सकते हो, जिससे आपके सबकॉन्शियस माइंड में यदि आ जाए तो अगले बार जब एग्ज़ाम में ऑप्शंस दिखेगा ना तो आपको ये चमकेगा कि ये सब चीज़ें हो सकती है। लॉर्ड डलहौजी ऑप्शन दिखे तो फिर आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, आपको दिमाग में आ जाना चाहिए कि रेलवे की, रेलवे किससे रिलेटेड है, आपको दिमाग, आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि जब म्यूटनी देखोगे 1857 का तो आपको लॉर्ड कैनिंग दिख जाना चाहिए। जब लॉर्ड कॉर्नवालिस की बात होगी तो आपने परमानेंट सेटलमेंट का नाम सुना होगा। वो क्या था कि आपको पता है कि जो मजदूर जो खेती करके जो कमाते थे वो ब्रिटिश वाले को एज ए कर टैक्स के रूप में देते थे। तो ये लॉर्ड कॉर्नवालिस परमानेंट सेटलमेंट, जिसको ज़मींदारी सिस्टम भी बोला जाता था, ठीक है। तो परमानेंट सेटलमेंट कब आया था? सत्रह सौ तिरानवे में। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है और बहुत बार पूछा गया है कि परमानेंट सेटलमेंट जो है वो कब आया था, तो 1793 में। कौन है परमानेंट सेटलमेंट से रिलेटेड? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस। ठीक है, तो आपने तीन के बारे में पढ़ लिया, तो चौथा को क्यों छोड़ेंगे? तो लॉर्ड विलियम बेंटिक जो है, आपसो आपसे इनके बारे में क्या क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इंडिया में जो सती प्रथा था वो किसके टाइम पे ख़त्म हुआ था? अठारह सौ उनतीस में इसको बैन किया गया था। ठीक है, किसके द्वारा? लॉर्ड विलियम बेंटिक के द्वारा। लॉर्ड विलियम बेंटिक से एक और फैक्ट है कि इंडिया का first governor general, first governor general of India कौन था? Lord William Bentinck. अब देखो, जैसे आपको आपकी किसी भी एग्ज़ाम के लिए जीएस में सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है फर्स्ट, कुछ भी हो तो लाइफ में हो या एग्ज़ाम में हो, फर्स्ट हमेशा इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, तो जैसे आपसे यदि पूछा गया first governor general of India कौन था, तो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। फर्स्ट वाइसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग के साथ एक और फैक्ट है कि जब अठारह सत्तावन में म्यूटनी हो गया था, ठीक है, तो अठारह सौ अंठावन में जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आई थी, उससे इंडिया का फर्स्ट वाइसराय जो थे, फर्स्ट वाइसराय लॉर्ड कनिंग कैनिंग को बनाया गया था। तो आपको क्या क्या फैक्ट इस क्वेश्चन सीखने को मिला, इसको मैं समराइज कर देता हूँ जिससे आपको वापस से रिकॉल हो जाएगा। जब म्यूटिनी 1857 की बात हो, लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे हुआ था। लॉर्ड कैनिंग और किसी से रिलेटेड है, इंडिया के फर्स्ट वाइसराय हैं वो। फर्स्ट वाइसराय किस गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से बने थे? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1858 से बने थे। ठीक है, जब बात लॉर्ड डलहौजी की हो तो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स डलहौजी से रिलेटेड है। और उसके बाद परमानेंट सेटलमेंट की बात होगी तो Lord Cornwallis. Lord William Bentinck की बात हो तो इंडिया के फर्स्ट गवर्नर जनरल जो थे वो लॉर्ड विलियम बेंटिक थे। लॉर्ड विलियम बेंटिक के टाइम पे ही सती प्रथा अठारह सौ उनतीस में उसको बैन किया गया था। और लॉर्ड डलहौजी के नाम पे ही, के टाइम पे ही 1853 में इंडिया में फर्स्ट ट्रेन स्टार्ट किया गया था मुंबई और थाने के बीच में जो चला था। ठीक है, एक क्वेश्चन से हमने एटलीस्ट आठ दस फैक्ट निकाले और ये आठ दस फैक्ट आपको एग्ज़ाम में जब अगली बार इस क्वेश्चन के आसपास यदि इन सब के अराउंड यदि कुछ क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप उस टाइम पे रेडी रहोगे, क्योंकि आपके पास कुछ और फैक्ट्स हैं जो आपने रिलेट रिलेट रिलेशन बना के जब पढ़ाई करा होगा ना, जब डॉट को कनेक्ट करके, तो अगली बार आपको ऑप्शन फिल्टर करने में काम आएगा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को देखो, ये क्वेश्चन क्या है, पूछ रहा है कि बैटल ऑफ बिलग्राम जो था वो किस किस के बीच में होता। पहली बात कि शेरशाह और एक और पर्सन है, क्योंकि युद्ध तो दो पार्टी के बीच में होगी, तो पूछ रहा है कि शेरशाह बैटल ऑफ बिलग्राम में किसको हराया था। ठीक है, यदि आपको आता है तो ठीक है, नहीं आता है तो आप इस क्वेश्चन में क्या ही गेस करोगे, क्योंकि ये क्वेश्चन जीएस के क्वेश्चन जीरो या वन के बराबर होता है, ठीक है। आप क्वांट में क्या कर सकते हो, यदि आपके पास कोई क्वेश्चन आया, ठीक है, तो यदि आपको नहीं भी आ रहा हो तो आप ऑप्शंस यूज़ करके आंसर तक पहुंच जाओगे। लेकिन जब बात होगी ना जीएस की तो या तो आपको आता है या तो नहीं आता है। फिर कुछ क्वेश्चंस होंगे जो कॉमन सेंस बेस्ड होंगे, तो उस टाइम पे यदि आप कॉमन सेंस यूज़ कर लेते हो तब आप आंसर तक पहुंच सकते हो। तो अब इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि बिलग्राम का जो बैटल था वो हुआ था अट्ठा पंद्रह सौ चालीस में। बैटल ऑफ बिलग्राम जो था वो हुआ था पंद्रह सौ चालीस में। किस किस के बीच में हुआ था? शेरशाह ने किसको हराया था? हुमायूं को हराया था, ठीक है। और जब बात हुमायूं और शेरशाह की बात होगी तो पंद्रह सौ उनचालीस में भी एक और इम्पोर्टेंट बैटल हुआ था इन्हीं दोनों के बीच में, battle of battle of Chausa, ठीक है। तो पंद्रह सौ उनचालीस में जब बैटल ऑफ चौसा हुआ था इसमें शेरशाह ने हुमायूं को हराया था। फिर उसके बाद पंद्रह सौ चालीस में वापस से बैटल ऑफ बिलग्राम हुआ था। बैटल ऑफ बिल, बिलग्राम को एक दूसरे नाम से भी जानते हैं, इसको बैटल ऑफ कन्नौज भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? इसको बोलते हैं बैटल ऑफ कन्नौज, ठीक है। तो बैटल ऑफ कन्नौज का ही नाम बैटल ऑफ बिलग्राम है, जो पंद्रह सौ चालीस में हुआ था शेरशाह और हुमायूं के बीच में, जिसमें शेरशाह वॉज द विनर और हुमायूं को हार नसीब हुआ था, ठीक है। और बाकी ये तीन नाम है, जब भी आप मुगल एम्पायर के नाम पढ़ोगे तो ये सब नाम आते ही हैं, ठीक है। तो आपको हायरार्की एटलीस्ट पता होना चाहिए कि बाबर का बेटा कौन था, फिर उसका बेटा कौन था, फिर उसके बाद कौन था। तो ये जो चार पांच जो प्रमुख हैं, जैसे बाबर हुए, बाबर के बाबर के पुत्र थे हुमायूं, हुमायूं के पुत्र कौन थे, फिर उनके पुत्र कौन थे, एटलीस्ट आपको औरंगजेब तक, बाबर टू औरंगजेब तक आपको याद होना चाहिए हायरार्की, ठीक है। तो ये आपका काम है, आप इस हायरार्की को याद रखो, जिससे आपका कल के टाइम को आपसे आपसे यदि पूछ ले कि बाबर का बेटा कौन था या बाबर के बाद किसने जो मुग़ल साम्राज्य था बाबर के बाद कौन संभाल रहा था, तो आप हुमायूं टिक करोगे। तो इसीलिए हायरार्की याद होनी चाहिए। और यहाँ से हमने क्या सीखा है, बैटल ऑफ बिलग्राम कब हुआ था? पंद्रह सौ चालीस में शेरशाह और हुमायूं के बीच में। फिर बैटल ऑफ बिलग्राम को बैटल ऑफ कन्नौज भी बोलते हैं। फिर बैटल ऑफ बिलग्राम से पहले एक साल पहले पंद्रह सौ उनचालीस में बैटल ऑफ चौसा हुआ था, जिसमें भी शेरशाह ने हुमायूं को हराया ही था, ठीक है। और आपसे कभी-कभी ये भी पूछ सकते हैं कि कौन से बैटल के बाद हुमायूं इंडिया से भाग गया था, ठीक है। वो बैटल ऑफ बिलग्राम के बाद भाग गया था, वापस आया था, फिर वापस से उसने जीतना स्टार्ट किया था। अब देखो अगला क्वेश्चन क्या है कि the capital of India was shifted from Calcutta to Delhi during किसके टेन्योर में हुआ था। पहली बात तो आप क्वेश्चन से ये पहले सीख लो कि इस वाले क्वेश्चन से एक फैक्ट्स पहले याद रखो कि जब इंडिया का कैपिटल कोलकाता था, मतलब उस टाइम कलकत्ता नाम था, तो कलकत्ता से दिल्ली कब शिफ्ट हुआ था, तो उन्नीस सौ ग्यारह में, उन्नीस सौ ग्यारह में अनाउंस किया गया था। तो पूछ रहा है किसके टेन्योर में हुआ था, लॉर्ड हार्डिंग के टेन्योर में हुआ था, ठीक है।
दिल्ली दिल्ली दरबार लगा था उस टाइम में, दिल्ली दरबार लगता था दिल्ली में, ठीक है, दिल्ली दरबार लगता था जिसमें राजा आते थे। तो उस टाइम में जॉर्ज फाइव आए हुए थे, ठीक है, जॉर्ज फाइव आए हुए थे क्वीन मैरी के साथ। वहाँ पे अनाउंस किया गया था 1911 में कि अब जो है वो ब्रिटिश इंडिया का कैपिटल कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट कर दिया जाए। तो उस टाइम पे किसका टेन्योर चल रहा था? लॉर्ड हार्डिंग का, ठीक है। और आपको जैसे मैंने बताया ही है कि हम लोग लॉर्ड हार्डिंग पे ही नहीं रुकेंगे। लॉर्ड हार्डिंग से आपको क्या पता चला, लॉर्ड हार्डिंग के टेन्योर में क्या हुआ था? कलकत्ता से दिल्ली शिफ्ट हुआ था। लॉर्ड कर्जन, लॉर्ड कर्जन के टाइम पे हुआ था बंगाल का पार्टीशन, ठीक है, बंगाल का पार्टीशन। बंगाल का पार्टीशन कब हुआ था? 1905 में। बंगाल पार्टीशन से कौन सा आंदोलन रिलेटेड है? तो स्वदेशी मूवमेंट, ठीक है। फिर लॉर्ड विलियम बेंटिक के बारे में आपको पिछले ही क्वेश्चन में बताया था मैंने कि पहला गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया, सती प्रथा एबॉलिश इन्हीं के टाइम पे हुआ था अठारह सौ उनतीस में। लॉर्ड डलहौजी के बारे में भी आपको अभी जस्ट एक, एक दो क्वेश्चन पहले बताया था लॉर्ड डलहौजी के बारे में भी। डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स, रेलवे का काम इनके टाइम पे शुरू हुआ, ठीक है। तो क्वेश्चन पढ़ना एक है, पर उसके साथ ऑप्शंस वगैरह के थ्रू आप यदि पढ़ोगे तो आप अगला एग्ज़ाम में जो क्वेश्चन आएगा ना वो आप प्रिडिक्ट कर सकते हो। यही ब्यूटी है प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन को ढंग से एनालाइज करने का, ठीक है। अब इस क्वेश्चन को देखो। अब इस क्वेश्चन में पूछा है कि कौन सा ऐसा इस चार में से कौन सा ऐसा हाईएस्ट जो बंगाल की सबसे वेस्ट बंगाल की जो सबसे ऊंची चोटी है वो कौन सी है, ठीक है। बात यह है कि बहुत लोगों को बस वर्ल्ड का सबसे ऊंची चोटी पता रहता है, स्टेट स्पेसिफिक सबको नहीं याद हो सकता है। ये क्वेश्चन जो है ना मैं इसको टफ के कैटेगरी में इसलिए रखूँगा, यदि कोई वेस्ट बंगाल का लड़का है तो हो सकता है उसको पता हो, पर रैंडम हर इंसान को नहीं याद हो सकता है हर स्टेट का कौन सा सबसे हाईएस्ट चोटी कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पे highest peak of West Bengal कौन सा है, तो आप अगली बार जब वेस्ट बंगाल का हाईएस्ट पीक आए तो आप इस पर टिक मार सकते हो। और साथ में आप ये तीन भी देख लो, गुरु शिखर जो है वो राजस्थान का सबसे ऊंचा चोटी है, ठीक है। गुरु शिखर कहाँ का है? राजस्थान का सबसे ऊंचा चोटी है। और गुरु शिखर से एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट जो है जो बार बार पूछा जाता है वो है कि गुरु शिखर कौन से रेंज के अंदर में आता है, तो अरावली रेंज के अंदर में आता है। फिर ये दियोमाली जो है वो उड़ीसा का सबसे हाईएस्ट चोटी है, ये मणिपुर का है, ठीक है। तो आप क्वेश्चन में पूछा था वेस्ट बंगाल के बारे में, आपने वेस्ट बंगाल के बारे में जानकारी लिया, साथ में आपको और तीन स्टेट के जो हाईएस्ट ऊंची चोटी है वो आपको पता चल गया, उड़ीसा का, राजस्थान का, मणिपुर का, ठीक है। तो अब अगली बार यदि क्वेश्चन आए, हो सकता है आप अगली बार यदि को एग्जामिनर क्वेश्चन सेट कर रहा होगा कि पिछली बार हमने ऊंची चोटी पूछा था वेस्ट बंगाल का, इस बार उड़ीसा का पूछ लेते हैं, तो आप इस प्रीवियस क्वेश्चन के थ्रू यहाँ तक सही आंसर तक पहुँच पाओगे। और आपको पता है कि जब आप पेपर दे रहे होते हो, एक एक क्वेश्चन जीएस में सही करना कितना इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आप रीजनिंग में, क्वांट में बहुत अच्छा स्कोर कर लोगे। जब बात फिर जीएस की आती है तो लोग बहुत कम मार्क्स स्कोर कर पाते हैं, क्योंकि एक तो वैसे भी उसी इस पेपर से बहुत डरते हैं, और इस पेपर के साथ ये है कि भाई आपको मेहनत करनी पड़ती है। और दूसरी बात यह है कि मेहनत करने का तरीका बहुत लोगों को नहीं पता कि भाई लूसेंट उठा लिया, रटे जा रहे हैं, तो अब रटते जाओगे तो फिर अब प्रॉब्लम ये है ना कि आपका ब्रेन जो है वो सीमित है, आप सीमित मात्रा में ही याद रख सकते हो, कुछ टाइम का फिर भूलने लग जाओगे। तो बेटर है ना कि आप इस तरीके से भी पढ़ते हो तो आपके लिए क्या हो जाएगा कि भाई आप जब रिलेट करना स्टार्ट करोगे तो आपके लिए याद रखना आसान हो जाएगा, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन है क्या, एग्ज़ाम 2020 में आया था, तो उस टाइम में ये आया हुआ था उनका ऑटोबायोग्राफी, इसीलिए क्वेश्चन आया हुआ था। तो अनब्रेकेबल जो बायोग्राफी वो किसका है, तो मैरी कॉम का है, ठीक है। तो आप, आपका काम क्या होना चाहिए, आप सचिन तेंदुलकर, सुनील गावस्कर, राहुल द्रविड़, इन लोगों के लाइफ पे यदि कोई बुक लिखी गई है या इन्होंने खुद भी लिखा हो तो वो नाम याद होना चाहिए, इंपॉर्टेंट होना चाहिए, क्योंकि भाई इंडिया में इन लोगों से बड़ी हस्ती है कौन जिसके बारे में आपसे पूछा जाएगा, पूछा जाना चाहिए, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो इस क्वेश्चन को मैंने इस लेक्चर में इसलिए कवर किया है ना जिससे आपको आइडिया लगे कि अगली बार कैसा क्वेश्चन आएगा, कि कौन सा current affairs इंपॉर्टेंट हो सकता है। देखो इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि जो न्यू चेयरमैन बने, बने थे दिसंबर 2019 में, कहाँ के, तो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के, ठीक है। वहाँ पे जो नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के जो चेयरमैन 2019 में बने थे वो कौन थे। तो इस क्वेश्चन से आपको क्या सीखने मिलेगा, नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, वो तो आप फिर वापस से देख लोगे कि गूगल करके आपको पता चल जाएगा। लेकिन इस क्वेश्चन से मेनली आपको सीखना ये है कि जब कुछ भी नया अपॉइंटमेंट ऐसा हो रहा है बड़े ऑर्गेनाइजेशन में, तो वो नाम इंपॉर्टेंट होता है पेपर के लिए। तो अभी भी 2024 में जब आप पेपर दोगे तो 2024 में पेपर अगस्त में हो रहा है आपका, ठीक है, तो अगस्त में पेपर हो रहा है आपका, तो आपको एटलीस्ट इस मंथ तक, मई जून तक, ठीक है, आप एटलीस्ट मई जून तक पिछले छः से छः से बारह महीने के अंदर में यदि जितने भी अच्छे लेवल पे, हाईएस्ट लेवल पे जो अपॉइंटमेंट्स हुआ है वो याद रखोगे तो हो सकता है आपके मार्क्स उस मेहनत का फल मिल जाए आपको एग्ज़ाम में। तो इस क्वेश्चन को आपके इस लेक्चर में रखने का पर्पस ही यही, यही था कि जिससे आपको ये पता लगे कि current affairs में क्वेश्चंस कैसे पूछे गए थे पिछली बार और कैसे, कैसा पूछा जाएगा इस बार, ठीक है। तो आपने देख लिया। तो अब आपका काम है कि अब आप इस छः से बारह महीने के अंदर में जो अपॉइंटमेंट्स हुए हैं उसको देख लो, जो हाईएस्ट ऑर्गेनाइजेशन है, जो ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी प्रतिष्ठित हैं, वैसे ऑर्गेनाइजेशन में किनको चेयरमैन बनाया गया है, जिस कारण से जब जब आपका पेपर होगा तो आप सही मार्क्स ला सकते हो। और देखो इस क्वेश्चन को भी यहाँ पे इस लेक्चर में रखने का यही रीज़न है कि अपॉइंटमेंट इंपॉर्टेंट हो गया, पिछला क्वेश्चन आपको दिख गया, अपॉइंटमेंट इंपॉर्टेंट हो गया। दूसरा क्या है कि स्पोर्ट्स में यदि कुछ ऐसा हो, होता है, जैसे अभी आईपीएल चल रहा है, तो जब जब आपका पेपर होगा उस टाइम तक आईपीएल का विनर आ चुका रहेगा, ठीक है। पिछले साल वर्ल्ड कप हुआ था तो वर्ल्ड कप से रिलेटेड कुछ पूछा जा सकता है। जैसे 2020 में पूछा था कि ICC world test championship table जो है उसमें टॉप पे कौन था, तो बात जब आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप की हो तो अभी तक दो बार हो चुका है, ठीक है। 2023 में हुआ था, 2023 में जिसमें ऑस्ट्रेलिया जीता था, रनर ऑफ इंडिया था, रनर इंडिया था 2023 में हुआ था। तो 2023 से पहले 2021 में हुआ था। पॉइंट ये है कि हर दो साल पे होता है आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप, ठीक है। तो 2021 में हुआ था तो उस टाइम पे न्यूजीलैंड जीता था, उस टाइम भी किसको भी हारा, किसको हराया था तो इंडिया को। अब अगली बार कब होगा, 2025 में। और ICC test world test championship होता क्या है, जैसे पूरे दो साल में जितने भी टेस्ट होंगे, जो भी टेस्ट खेलने वाले कंट्रीज़ हैं, आठ से नौ टेस्ट कंट्रीज़ हैं जो टेस्ट खेलते हैं, तो उससे पॉइंट टेबल बनेगा और जो शुरू के टॉप वन और टू में होंगे उनके बीच में फाइनल होगा, जिसको बोलेंगे आईसीसी वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप, ठीक है। तो 2023 लास्ट वाला जीता था किसने, ऑस्ट्रेलिया ने। तो आपसे ऑस्ट्रेलिया के बारे में पूछा जा सकता है। फिफ्टी वर्ल्ड कप जो हुआ तो वो भी ऑस्ट्रेलिया ने ही जीता था, वो भी पूछा जा सकता है आपसे। आईपीएल अभी ख़त्म हुआ रहेगा, कंक्लूड हुआ रहेगा, तो आईपीएल के बारे में पूछा जा सकता है। तो इस क्वेश्चन को इस लेक्चर में रखने का पर्पस ही यही है कि आपको दो टॉपिक मिल गए, अपॉइंटमेंट और स्पोर्ट्स। इससे रिलेटेड जो कुछ काफ़ी मुख्य मुद्दे होंगे ना, उसको याद याद रखोगे तो पेपर में आपको मार्क्स मिल सकते हैं, आपको एज मिल सकता है उन लोगों से जिन लोगों ने इस टॉपिक को छोड़ दिया होगा, ठीक है। तो देखो, पहला तो मैंने कुछ जीएस के क्वेश्चंस दिखाए आपको, जिस जीएस के क्वेश्चंस में मॉडर्न हिस्ट्री से क्वेश्चन था और उसके बाद ज्योग्राफी से आपको मिला था जहाँ पे ऊंची चोटी वगैरह पूछा गया था। फिर आपको current affairs दिखा जहाँ पे आपको अपॉइंटमेंट स्पोर्ट्स से पूछा गया था। फिर एक आपको बायोग्राफी दिखा था। तो इस साल जो भी बायोग्राफी वगैरह आए छः से एक, एक साल के अंदर में, वो इंपॉर्टेंट है आपको। तो इन सब इन सब क्वेश्चनों से आपको जितना ज्ञान मिलता है ना, उससे ज़्यादा ये इंपॉर्टेंट होना चाहिए कि आपको एटलीस्ट प्रिडिक्ट करना आना चाहिए या आपको तैयार होना चाहिए मेंटली कि कैसे अगला पेपर जो चौबीस में होने वाला है वो अगस्त में वो कैसा आ सकता है, ठीक है। अब देखो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, आपको पता ही है कि आपका जो पहला पेपर होगा जो CBSE assistant secretary का, उसमें छः सब्जेक्ट्स हैं। उस छः सब्जेक्ट्स में हिंदी, इंग्लिश और कंप्यूटर को छोड़ दो तो बाकी जो जीएस है, क्वांट है, रीजनिंग है, फिर उसके बाद हिंदी, उसके बाद इंग्लिश, फिर कंप्यूटर, ठीक है। तो जीएस हमने देख लिया। रीजनिंग के क्वेश्चंस मैंने इसलिए डाला इस लेक्चर में जिससे आपको आइडिया लगे कि पेपर का लेवल कैसा होता है, ठीक है। अब ये काफ़ी आसान रीजनिंग का क्वेश्चन, ये तो आप विद इन पंद्रह से बीस सेकंड के अंदर में आपका हो जाना चाहिए। देखो आपको पैटर्न दिख रहा होगा यहाँ पे, पाँच से बारह, बारह से उन्नीस, सात का इंक्रीमेंट हो रहा है, ठीक है। तो उन्नीस से कहाँ पहुँचेंगे, यहाँ पे सात ऐड करने पे क्या आप पहुँचेंगे, छब्बीस। तो ये ऑप्शन गलत हो गया, ये ऑप्शन गलत हो गया, छब्बीस डी और बी बचा। तो अब पी और टी के बीच में देखो कितने अल्फ़ाबेट्स हैं, क्यू और आर एस, तीन अल्फ़ाबेट ऐड हो रहे हैं। तो यहाँ पे जब एक्स के जगह पे फिर तीन अल्फ़ाबेट ऐड करेंगे तो क्या होगा आंसर। तो ये काफ़ी, क्योंकि मैं तो लिख रहा हूँ तो मुझे इतना टाइम लग रहा है, जब आप सॉल्व कर रहे होगे पेपर में तो आपको ये भी टाइम नहीं लगेगा, आपको मुश्किल से मुश्किल पाँच से दस सेकंड लगेगा, ठीक है। पाँच से बारह, बारह से उन्नीस, उन्नीस से छब्बीस, फिर उसका टी से टी, टी से एक्स, तो फिर एक्स के बाद जब ऐड करोगे तो क्या होगा, वो यहाँ पे लिखो, टिक करो, आगे बढ़ो। तो ये रीजनिंग से आपको आइडिया लगना चाहिए इस क्वेश्चन से कि आपके लिए कितना आसान रीजनिंग हो सकता है। बस रीजनिंग में क्या आपको प्रैक्टिस होना चाहिए अच्छा, जिससे आप काफ़ी फास्ट कर सको, क्योंकि मैक्सिमम लोग बहुत अच्छा स्कोर करते हैं रीजनिंग में। बस डिफरेंस इतना है ना कि जो सेलेक्ट होते हैं और जो सेलेक्ट सेलेक्ट नहीं होते हैं उनके रीजनिंग में डिफरेंस यही है कि नहीं सेलेक्ट होने वाला इंसान ज़्यादा टाइम ले लेता है। तो आप जितना प्रैक्टिस करोगे उसी से टाइम इंप्रूव होगा, क्योंकि कॉन्सेप्ट तो एक बार बिल्ड हो ही जाता है, आपको फिर प्रैक्टिस करोगे तो फिर आपका दिमाग चलना आसान होगा। अब देखो इस क्वेश्चन में क्या पूछा था, पेयरिंग करने के लिए बोल रहा है। शुतुरमुर्ग जो है वो यदि पक्षी है तो फिर इस चार में से कौन सही है। अब देखो वेल बर्ड हो ही नहीं सकता, ये तो काफ़ी आसान क्वेश्चन है। रैट चूहा जो है वो रेप्टाइल तो होगा नहीं, रेप्टाइल जिसको बोलते हैं वो जो जो रेंग के चलता वलता है उसको बोलते हैं स्नेक, सांप को बोलते हैं रेप्टाइल। फ्रॉग जो है उसको एम्फीबियन बोलते हैं। एम्फीबियन मतलब होता है ये कि जो पानी और ज़मीन दोनों पे रहता है उसको बोलते हैं एम्फीबियन। फ्रॉग जो है वो एम्फीबियन है, सांप जो है वो रेप्टाइल है। तो सही आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन के भी लेने का पर्पस ये है कि इस टाइप का जो क्वेश्चन है वो काफ़ी हर एग्ज़ाम में लगभग एसएससी हो, सीएचएसएल हो या फिर जो ये सीबीएसई ले रहा है, इन सब एग्ज़ाम्स में इस टाइप के क्वेश्चन को पूछा जाता है। जैसे यहाँ पे आपको कैपिटल दे देगा न्यू दिल्ली इंडिया, ठीक है, तो सेम यहाँ सेम आपको दे दिया कि भाई इस्लामाबाद, चार ऑप्शन दे देंगे, चाइना, ईरान, पाकिस्तान, नेपाल। मतलब यह है कि इसका मतलब ये है कि जो रिलेशन इस दोनों के बीच में है वही रिलेशन आपको यहाँ पे खोजना है किसके साथ होगा। तो यहाँ पे यदि शुतुरमुर्ग पक्षी है तो सांप जो है वो रेप्टाइल है, ठीक है।
अब अगले क्वेश्चन पे आते हैं। ये भी है काफ़ी रिपीटेड टाइप क्वेश्चन होता है। ये क्वेश्चन बराबर जितने भी आप एग्ज़ाम दोगे ना, जो वन डे एग्ज़ाम्स हैं, उन सब एग्ज़ाम्स में इस टाइप के क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। यदि आपने सीजीएल का भी प्रिपरेशन किया होगा तो ये क्वेश्चन मतलब इस क्वेश्चन से आप आप इतनी बार मिले होगे कि रेयरली ही आपका गलत होता होगा। आपसे ये पूछ रहा है इस क्वेश्चन में कि इंडियंस, ह्यूमंस और एशियंस, मतलब भारतीय, मनुष्यों और एशियाई, इस तीनों के बीच में कौन सा वेन डायग्राम बनेगा, ठीक है। तो अब देखो, जितने भी भारतीय हैं वो एशियाई हैं, क्योंकि भारत जो इंडिया कंट्री है वो किसके अंदर में आता है, वो एशिया के अंदर में आता है, ठीक है। तो जितने भी भारतीय हैं वो एशियन हैं, वैसे ही जैसे जितने पाकिस्तानी हैं सब एशियन हैं, जितने चाइनीज़ हैं वो सब एशियन हैं, ठीक है। वैसे ही जितने एशियन और इंडियन हैं वो सब मनुष्य हैं, कि जो भी इंसान है या तो वो एशियन है या फिर पाकिस्तानी है, नेपाली है, बांग्लादेशी है, वो सब किस कॉन्टिनेंट के अंदर में आता है, एशिया के अंदर में आता है। तो आपको यदि वेन डायग्राम बनाने के लिए बोले तो ये हुआ इंडिया, इंडिया के अंदर में एशियन आएगा और एशियन किसके अंदर में आएगा, ह्यूमन के अंदर आएगा। तो ऑप्शन कौन सा होना चाहिए, सही ये होना चाहिए, क्योंकि ये हो गया आपका ह्यूमन, दूसरा ये हो गया एशिया, तीसरा हो गया इंडिया, ठीक है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी आसान है। इस क्वेश्चन पे मैंने तो आपको समझाया है तो आपको पंद्रह से बीस सेकंड लगे होंगे। आप एग्ज़ाम में ये तो देखोगे, यहाँ पे देखोगे, ऑप्शन देखोगे और टिक करोगे और आगे बढ़ोगे, क्योंकि ये क्वेश्चन इतना आसान है और इतना रिपीटेटिव है हर एग्ज़ाम में, जो आपने इतनी बार मॉक में लगाया होगा ना इसको, ऐसे क्वेश्चंस को, जो आपको ढंग से इस क्वेश्चन में मतलब पेन उठाने का टाइम नहीं लगना चाहिए। अब देखो, मैंने थोड़ा, मैंने कुछ क्वांट के क्वेश्चंस ले लिए हैं जिससे आप, जिससे आपको क्वेश्चन के जो लेबल्स हैं ना वो आइडिया लग जाए इसका। ये क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि लिस्ट नंबर कितना नंबर है जो इस 2500 में ऐड किया जाए, जो कोई नंबर जो होगा 2500 में मान के चलो हम x ऐड करें, कितना x का वैल्यू क्या होगा जो सात आठ और नौ दस इससे डिविजिबल हो। तो जब भी ऐसी बात हो ना तो सात आठ नौ दस यहाँ पे हो, इससे डिविजिबल, तो इसका पहले एलसीएम निकाल लेंगे, ठीक है। तो इसका एलसीएम निकालेंगे बच्चों की तरह। अब ये सबको मल्टीप्लाई करो, nine into five forty five, forty five into four one eighty, one eighty को फोर्टीन से मल्टीप्लाई करेंगे, सात सौ बीस, इधर हो गया वन एटी, यानी कि टू फाइव टू जीरो, पच्चीस सौ बीस ऐसा संख्या है जिसको सात, आठ, नौ और दस से डिवाइड किया जाएगा तो कम्प्लीटली डिविजिबल है। तो पच्चीस सौ बीस तक पहुंचने के लिए ट्वेंटी फाइव हंड्रेड में कितना ऐड करना चाहिए? ट्वेंटी ऐड करना चाहिए। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन है जो आपसे पूछे कि कोई डिविजिबल करके कोई डिजायरेबल नंबर चाहिए तो पहले उसका एलसीएम निकालेंगे, फिर उसके बाद आप चेक कर लोगे कहाँ पे पहुँचना है। यदि ऐसा पूछ सकता था कि पच्चीस सौ के जगह पे ऐसा रह सकता था कि भाई चौबीस सौ अस्सी है, उसमें कितना जोड़ा जाए कि पच्चीस सौ बीस तक पहुँचे जाए, तो मतलब चौबीस सौ अस्सी यदि है आपके पास दिया हुआ और आपसे पूछे कि कितना उसमें ऐड किया जाए कि सात आठ नौ दस से डिविजिबल हो जाए, तो फिर आप फोर्टी ऐड करते हैं। तो ये क्वेश्चन पूछने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, पर स्टार्ट इसी चीज़ से होगा कि पहले जो भी आपको दिया हुआ है डिविजिबल करने के लिए उसका पहले आप एलसीएम निकालोगे, फिर वो एलसीएम से आप चेक करोगे कि कहाँ तक पहुँचना है और क्या दिया हुआ है, ठीक है। और इस क्वेश्चन का पूछने का पर्पस या सॉल्व करने का पर्पस यही था कि जिससे आपको ये पता लगे कि पेपर में क्वेश्चंस कैसे आ रहे हैं, जिससे आप अगस्त में रेडी हो सको, ठीक है। अब ये क्वेश्चन टाइम एंड डिस्टेंस का है, काफ़ी आसान क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में भी आपको पंद्रह से बीस सेकंड ज़्यादा लगना नहीं चाहिए। आपसे पूछ रहा है कि एक कार जो है वो पाँच घंटे में पाँच सौ किलोमीटर की दूरी तय दूरी तय करती है, तो आपको ये इतने पढ़ते हुए भी आपको आइडिया लग जाएगा कि वो वन आवर में कितने किलोमीटर दूरी तय कर रही है, सौ किलोमीटर, ठीक है। क्योंकि यदि पाँच घंटे में पाँच सौ तो एक घंटे में सौ किलोमीटर। ये पूछ रहा है कि चार घंटे में दूरी तय करना है इसको, मतलब जो पाँच सौ किलोमीटर है इसने अभी पाँच घंटे में किया था, ठीक है। अब ये पूछ रहा है कि इसको चार घंटे में ही करना है, तो यदि चार घंटे में करना है तो फाइव हंड्रेड बाई फोर यानी कि वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव किलोमीटर उसको पर आवर करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन तुमसे क्या पूछ रहा है, कितना आसान क्वेश्चन पूछ रहा है। पूछ रहा है कि कोई कार है जो 500 किलोमीटर पाँच घंटे में जाती है और इसको अब ये डिस्टेंस चार घंटे में ही तय करनी है, तो हर घंटे वो कितना ज़्यादा किलोमीटर चलेगा। तो ये बच्चों वाली क्वेश्चन है। आपको क्वेश्चन में दे दिया सौ किलोमीटर जान, सौ किलोमीटर जा रहा है वो और उसको एक सौ पच्चीस किलोमीटर पर आवर जाना है, तो कितना किलोमीटर ज़्यादा चलना पड़ेगा, ट्वेंटी फाइव किलोमीटर, ठीक है। तो बात क्या है कि ये क्वेश्चन वगैरह रखने का पर्पस ये है कि आपको ढंग से आइडिया चले कि पेपर का लेवल क्या है, भले ही जीएस की बात हो या फिर या फिर रीजनिंग की बात हो या क्वांट की बात हो, आपको पेपर का लेवल पता चल रहा है, जिससे आप अगस्त में जो एग्ज़ाम है जिसका डेट आ चुका है, एट्थ मई को आया था एग्ज़ाम, आपका अगस्त में एग्ज़ाम है तीन दस ग्यारह, यदि मैं गलत ना हूँ तो शायद इसी डेट को है आपका एग्ज़ाम।
ऑफलाइन एग्ज़ाम है इस एग्ज़ाम के लिए। और आपको लग रहा होगा बहुत टाइम है, तो टाइम बहुत कम है, क्योंकि टाइम गुजरते बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। तो आप अपने प्रिपरेशन का लेवल बेटर करो। और आपको यदि कोई कोर्स चाहिए CBSE exam में बेटर करने के लिए, तो हमारा ऐप है Exam One, उस पर आप आओ, कोर्स परचेज कर सकते हो। वहाँ पे आपको एक्सपीरियंस फैकल्टीज़ से लाइव एंड रिकॉर्डेड सारे लेक्चर्स मिलेंगे, जिससे आपका प्रिपरेशन काफ़ी अच्छा हो, हो जाएगा, ठीक है। और I hope कि ये वाला लेक्चर आपको लेक्चर वन पसंद आया होगा, जो प्रीवियस ईयर्स बेस्ड क्वेश्चन था, ठीक है। और लेक्चर टू भी आपका प्रीवियस ईयर्स बेस्ड क्वेश्चन था। मैं इस सीरीज को कंटिन्यू रखूँगा, जिससे आप इस क्वेश्चंस वगैरह से नेक्स्ट जो पेपर होगा उसमें आप क्वेश्चन प्रेडिक्ट कर सको और अपना लेवल चेक कर सको। आई होप आपका टाइम अच्छा रहा हो और all the best for your exam.